एरवावी, एरवावी, चलो चलो, कहाने सुनने चले, सब तयार हाँ, एक, दो, तीन अन्ना मणी एक भारतिय वैज्ञानिक थी, जिन्हें अपने चारो तरफ की दुनिया के बारे में पढ़ना बहुत पसंद था चलिए, जाकते हैं उनकी आठवी सालगिरा के कुछ लमों में और देखते हैं उन्हें वैज्ञानिक बनते हुए ये कहानी के बारे में एक नोट है, ये पुस्तक अन्ना मणी के जीवन पर आधारित एक वृत्तान्त है कहानी का शीर्शक है अन्ना मणी एक प्रखर मौसम विशेशग्या कहानी लिखी है नंदिता जैराज, ओरिजनली इन इंग्लिश, अन्नाज एक्स्ट्रॉडिनरी एक्स्परिमेंट्स विट वेदर इसका हिंदी में अनुवाद किया है पूजा ओमवेर रावत और चित्र बनाए है प्रिया कुरियन, ये प्रथमबुक्स प्रकाशन की पेशकश है अन्ना मणी ने अपने जनम दिन पर केक पर लगी हुई आठो मोमबतिया फूक मार कर बुझा दी जनम दिन मुबारक हो अन्ना, उसके भाई बहन चिलाए अन्ना का परिवार काफी बड़ा था और पहाडी पर बना उनका घर भी पर अपने जनम दिन पर उसके बस एक छोटी सी इच्छा थी अन्ना मडी ने अपना जनम दिन का उपहार फाड कर खोला और धीरे से अंदर जाका अंदर कुछ चमक रहा था हीरे के बूंदे? अईययो! उसको हीरे के बूंदे नहीं चाहिए थे वो काफी महंगे तो थे पर उसके लिए बिलकुल बेकार थे क्या आप जानते है कि अन्ना वाकई में क्या चाहती थी? बस किताबे, किताबे और धेर सारी किताबे हमारे घर में किताबे है तो सही उसका भाई बोला पर अन्ना तो पहले ही उनको पढ़ चुकी थी पुस्तकाले में और भी किताबे है उसके पिता ने इशारा किया पर अन्ना ने उन सबको भी पढ़ डाला था वो नाराज होकर अपने कमरे में चली गई कुछ देर बात अन्ना मणी के दर्वाजे पर एक दस्तक हुई पर बाहर तो कोई भी नहीं था पर कुछ तो था वही दर्वाजे के पास रखा था एक बहुत बड़ा डबा अच्छा होगा अगर इसमें और गहने ना हो उसने जोर से कहा डब्बे में गहने नहीं थे उसमें था एकदम नया विश्वकोश संग्रह यानि के एंसाइकलोपिडिया इतनी सारी किताबे अहा अन्ना भाक्ती हुई बाहर गई और सभी घरवालों को गले लगाया बहुत सालों बाद और बहुत सारी किताबे पढ़ने के पश्चाथ अन्ना को एक प्रसिद्ध वैग्यानिक की प्रयोक्षाला में नौकरी मिल गई मुझे यहां क्या करना होगा अन्ना ने पूछा वैग्यानिक ने एक डब्बे की तरफ इशारा किया क्या आप बता सकते हैं कि उस डब्बे में क्या मिला हीरे अययो अन्ना ने कहा पर इस बार हीरों को पहनना नहीं था वो परिक्षन के लिए थे वैग्यानिक चाहता था कि अन्ना मनी उस चीज को खोज निकाले जो हीरों को उनकी चमक प्रदान करती है तो अन्ना ने हीरों के बारे में ज्यादा जानकारी प्राप्त करने के लिए उससे संबंदित किताबे पढ़ना शुरू किया किताबे, किताबे, ठेर सारी किताबे वैग्यानिक होना उसके लिए सर्वोत्तम कार्य था वो कुछ भी पढ़ सकती थी जो भी उसकी इच्छा हो अन्ना ने उन सभी चीजों के बारे में पढ़ा जो चमकती है और हीरों से ज्यादा क्या चमकता है सूरज तो अन्ना ने सूर्य से संबंधित किताबे पढ़ी सूर्य, सूर्य की किर्णे और मौसम किताबे, किताबे और ठेर सारी किताबे अन्ना ने हजारों प्रयोक किये उसने बहुत सारे ऐसे उपकरण बनाए जिनसे हम किसी भी जगा के मौसम की जानकारी प्राप्त कर सके। जो हवा में पाई जाने वाली ओजोन गैस को नापता है। ये गुबारा काफी उन्चाई तक उड़ सकता है। वो देखो, वो उड़ रहा है अन्नामणी का ओजोन सोंड। जरा अनुमान लगाईए कि अन्नामणी ने कुल मिला कर कितने उपकरण बनाएं। करीबन एक सो मौसमिय उपकरण। उसका अपना एक सयंत्र भी था जिसमें ये सारे उपकरण बनाए गए। ऐसा लगता था मानों वो कुछ भी बना सकती थी। अन्नामणी देश की सबसे सबसे प्रकरण मौसम विज्ञानियों में से एक बन गई। यहां तक कि जब वो बुजुर्ग और अधिक विख्याद भी हो गई। तब भी उसके खास मित्र नहीं बदले। उसके असली दोस्त वही रहे। किताबे, किताबे और धेर सारी किताबे। कालानुसार अन्नामणी का जीवन परीचें। 23 अगस्त 1908 अन्नामणी का जन्म पिरमेडू केरल में हुआ। 1940 उन्हें बेंगलूरू स्थित सीवी रमन की प्रयोक्षाला में कार्य करने हेतू छात्रवृत्ति यानिकी स्कॉलर्शिप मिली। 1945 वे मौसम विज्ञान की पढ़ाई करने इंगलंड चली गई। 1948 वे वापस आकर भारतिय मौसम विभाग पूरी से जुड़ गई। 1986 वे भारतिय मौसम विभाग में उप महा निर्देशक के पद से सेवा मुक्त हुई। 1980 के दशक में अन्ना ने उपकरण बनाने की अपनी स्वयम की कमपनी शुरू की। 16 अगस्त 2001 केरल में अन्ना मणी का देहान्त हो गया। अभी देखते हैं मौसम से जुड़े मज़ेदार शब्द। Meteorologist ऐसे बोलिये Meteorologist ऐसे वेग्यानिक जो विभिन्नक शेत्रों के मौसम एवं जल वायू का अध्ययन करते हैं। अन्ना मणी ऐसे ही सर्वश्रेष्ट वेग्यानिकों में से एक थी। ओजोन सोंड ओजोन सोंड ऐसे गुबबारे होते हैं जो आसमान में खूब उन्चे उड़ते हैं। इन गुबबारों में ऐसे उपकरण जुड़े होते हैं जो वायू में उपस्थित ओजोन की मातरा को नापते हैं। ओजोन हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि वो सूरत से आने वाली हानिकारक किर्णों से हमारा बचाव करती है वायू में ओजोन की मात्रा का कम होना हमारे लिए चिंता जनक है अगर आप एक वैज्यानिक बन पाए तो आप किस विशय का अध्ययन करना चाहेंगे आँ कहानी खत्तम मुझे और एक सुनिये उसके बाद और एक अच्छा अच्छा आपको भी सुननी है नो और कहानिया तो चलो मेरे साथ www.bookstatspeak.com पर एरवावी एरवावी